चलिए फ्रेंड, अब हम लोग पंजीरी बनाने स्टार्ट।
हेलो फ्रेंड, मैं Mamta Mishra आप सबों का अपने channel Mamta Mishra and cooking में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, 19 तारीख को जन्माष्टमी है, पूरे देश में मनाया जाता है। हम भी अपने घर में मनाते हैं। हमारे घर में भी छोटे से लड्डू गोपाल हैं, तो उनका जन्माष्टमी के दिन उनका फेवरेट फूड धनिया पंजीरी ना बने तो कुछ अधूरा सा लगता है। तो आज हम लोग इसी रेसिपी को बनाएंगे। वैसे तो हम लोग ये रेसिपी जन्माष्टमी के दिन ही बनाते हैं, लेकिन आप लोगों के लिए ये मैं 2 दिन पहले बना रही हूँ। आप लोग इसे बनाइए और देखिए कैसा लगता है। ये इस बार वैसे तो ये सत्यनारायण भगवान के कथा में भी हम लोग ज़रूर से बनाते हैं, बड़ा ही स्वादिष्ट होता है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड, चलिए अब Dhania ki panjeeri बनाना शुरू करते हैं। Dhania ki panjeeri है तो इसमें धनिया तो लगेगा ही। तो धनिया हमने 50 ग्राम ले लिया। ये दिखने में ज़्यादा लग रहा है क्योंकि ये हल्का होता है, तो आप इतना ही ले लीजिएगा, 50 ग्राम। और इसके साथ हम लोगों ने सिंघाड़े का आटा लिया है। बहुत लोग गेहूं का आटा भी यूज करते हैं, पर गेहूं का आटा व्रत में नहीं यूज करना चाहिए, इसीलिए हम लोग सिंघाड़े का आटा लिए हैं। ये 100 ग्राम है। और इसके साथ हमने घी लिया है। घी 2 बड़े चम्मच है, लेकिन हमें जब जब ज़रूरत होगा थोड़ा थोड़ा ही लेंगे। और अब हम लोग ड्राई ये तगड़ या बूरा ले लेंगे। ये तगड़ और बूरा हमने 1 कटोरी लिया है, आप अपने स्वाद अनुसार ले लीजिएगा। अगर आप लोग ज़्यादा मीठा खाते हैं तो ज़्यादा ले लीजिएगा। अब मैं ड्राई फ्रूट दिखा रही हूँ आपको। ड्राई फ्रूट में मैंने मखाना लिया है। मखाना बहुत लोग इसको लावा भी बोलते हैं, तो इसका भी आप 1 बाउल ले लीजिएगा। ड्राई फ्रूट तो आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा, ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, नहीं तो जितना चाहिए उतना ले लीजिएगा। अब इसके साथ हम लोग अदर ड्राई फ्रूट भी ऐड करेंगे, जो कि है काजू। काजू मैंने थोड़ा सा लिया है, 10-12 ही लिए हैं। किशमिश थोड़ा सा लिया है, बादाम थोड़ा सा लिया है। अब चलिए, एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, आपने कढ़ाई चढ़ा दिया है कि कढ़ाई शुरू में तो आप तेज़ आंच पे रखिएगा, लेकिन एक बार चढ़ने के बाद आप आंच को स्लो कर दीजिएगा और स्लो आंच पे आधा चम्मच घी डालिएगा। पूरे प्रोसेस में आंच स्लो रहनी चाहिए। अब मैं सबसे पहले इसमें मखाना को भूनूंगी। तो मखाना डाल दिया है मैंने। अब इसको हल्का सेकना है, तो 2 मिनट तक आप इसको सेकिएगा स्लो आंच पे। तो 2 मिनट के बाद ये हो जाएगा, ज़्यादा देर नहीं लगता है, बहुत आराम से हो जाता है। देखिए अब ये हल्का गोल्डन होना शुरू हो गया है। 2 मिनट हो गया है और अब ये देखिए इसको हम अब निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी फिर डालेंगे और काजू और बादाम को भूनेंगे। पहले काजू डाल रहे हैं फिर बादाम, क्योंकि दोनों के लिए सेम आँच चाहिए तो हमने एक साथ भून लिया है। इसको भी 1 या 2 मिनट ही भूनना है, बस हल्का सा सिक जाए। देखिए ये हो गया है। अब इसको भी हम लोग निकाल लेंगे। अब फिर से उसी कढ़ाई में हम लोग, उसी पैन में हम लोग ये डालेंगे नारियल, जो कि मैं भूल गई थी आपको बताना। थोड़ा सा नारियल आप डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, ये आपके ऊपर है। तो मैंने आधी कटोरी नारियल लिया है। अब इस नारियल को भी थोड़ा सेकेंगे। नारियल ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ 1 या 1 मिनट में ही हो जाता है। तो इसको बस हल्का सा थोड़ा रेडिश हो जाए इतना ही भूनना है। हाँ देखिए ये भी अब हो गया है। इसको भी हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अब फिर उसी पैन में हम लोग अब घी नहीं डालेंगे, डायरेक्ट हम लोग किशमिश डालेंगे। तो किशमिश इसलिए बादाम के साथ नहीं भूनने, काजू बादाम के साथ, क्योंकि किशमिश के लिए बहुत कम आंच चाहिए होता है और बड़ा जल्दी हो जाता है। काजू बादाम को थोड़ा टाइम लगता है। तो किशमिश को सिर्फ हल्का सा गर्म करने जैसा ही आपको सेकना है। तो अब किशमिश भी हो गया है। अब इसको भी निकाल लेंगे। अब हम लोग उसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी फिर डालेंगे और थोड़ा ज़्यादा ही घी डालेंगे इस बार, एक चम्मच के जगह 1 चम्मच घी पड़ जाएगा। और अब इसमें हम लोग जो क्या बोलते हैं सिंघाड़े का आटा है ना, वो डालेंगे और उसको 10-15 मिनट तक मध्यम आंच पे भूनेंगे, क्योंकि ये भूनने में थोड़ा टाइम लगता है। तो 10-15 मिनट तक आपकी इसको भूनिएगा और पूरा हल्का मतलब अच्छा लाल हो जाएगा ना, तभी इसको आपको निकालना है। तो इसको आप लोग बहुत आराम आराम से स्लो आंच पे भूनते रहिए। हाँ देखिए, और लगातार चलाते रहिएगा, ऐसा नहीं कि चलाना बंद कर दीजिएगा, क्योंकि चलाएंगे नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। देखिए अब हो गया है। अब इसको हम लोग दूसरे बर्तन में इसको भी ट्रांसफ़र कर लेंगे। फिर उसी कढ़ाई में फिर वापस से हम लोग इस बार घी नहीं डालेंगे, डायरेक्ट धनिया डालेंगे और धनिया को भी 5 मिनट तक स्लो आंच पर पकाएंगे, मतलब भूनेंगे। तो अब हम लोग धनिया को भून रहे हैं। धनिया भी थोड़ा हल्का गोल्डन हो जाएगा तभी निकालना है, थोड़ा लाल या गोल्डन कह सकते हैं आप इसको। देखिए अब ये हो गया है।
अब इसना पता कैसे चलेगा कि धनिया हो गया? धनिया को लेके जब आप मसलेंगे ना तो ये पाउडर जैसा हो जाता है हाथ में, तो समझ लीजिए कि हो गया है। देखिए अब ये हो गया है, इसको भी हम लोग निकाल लेंगे। अब हम लोग मखाना को मिक्सी के जार में ले लेंगे और इसका एक बारीक पाउडर बना लेंगे। ये सूखा ही पीसना है, कुछ भी गीला ना रहे, क्योंकि गीला रहने से ये बिगड़ जाएगा। देखिए अब ये मखाना पीस गया है, पाउडर हो गया है, महीन पाउडर बनाया है। अब उसी जार में हम लोग काजू और बादाम डाल के उसको भी थोड़ा सा मोटा पीस लेंगे। देखिए ऐसा पीस के हो गया है, ये थोड़ा मोटा ही है। अब फिर इसी जार में हम लोग, हाँ ये थोड़ा मोटा है, इसी जार में हम लोग धनिया ले लेंगे। धनिया अब ठंडा हो गया है तो अब इसको डाल के हम लोग धनिया भी पीस लेंगे। धनिया पीसते टाइम अगर ज़्यादा बारीक नहीं हो रहा है तो आप इसको चलनी में चाल लीजिएगा, चालनी में, और इसके बाद जो मोटा होगा उसको वापस से पीस लीजिएगा। तो इस तरह से आप धनिया को भी पीस लीजिए। देखिए अब धनिया भी पीस चुका है। ये इस साइड जिधर चम्मच में दिखा रही हूँ उधर धनिया है और इस साइड में सिंघाड़े का आटा है। अब हम लोग दोनों को मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से दोनों को मिक्स करेंगे और फिर धीरे धीरे बाकी के ड्राई फ्रूट जो हम लोगों ने पीस के रखा है ना वो सब भी इसमें डाल देंगे। बहुत लोग खड़ा भी डालते हैं पर हम लोग इस ऐसे ही डालेंगे क्योंकि ऐसे चारों तरफ जाएगा तो स्वाद बहुत अच्छा लगेगा। अब हम लोग धीरे धीरे ये काजू और बादाम है इसको डाल दिए हैं और फिर नारियल डाल देंगे, सब एक साथ मिला देंगे। और इसमें हम लोग इसके साथ साथ किशमिश जो है ना, जो हमने तला था उसको भी दो दो टुकड़े में, एक एक किशमिश को दो दो टुकड़े में कट करके डाल देंगे। और इसी वक्त हम लोग जो चीनी का बूरा है ना या तगड़ है ना वो ऐड करेंगे। आप चीनी अपने घर में अपने हिसाब से बना लीजिएगा, चीनी को पीस लेंगे मिक्सी में तो वो भी वर्क करेगा। तो इसको भी हमने डाल दिया। अब सबको मिक्स करके हम लोग एक बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए इसमें हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। कोई भी कंटेनर में आप इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए। ये बहुत दिन चलता है, ये बहुत दिन चलता है। एक महीने तक आप फ्रिज के बाहर भी इसको रख के आराम से इंजॉय कर सकते हैं, खा सकते हैं। तो आप इसको ऐसे ट्रांसफ़र कर लीजिए। और अगर आपको हमारी ये बन के तो रेडी हो गया है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कीजिए और बेल आइकन का भी बटन दबा दीजिए। तुलसी पत्ता भी हम लोगों ने डाल दिया। भगवान का भोजन बिना तुलसी का नहीं होता।